यूट्यूब चैनल गाइस आज के आज के वीडियो में मैं लाया हूँ आपके लिए चित्रकला का पेपर, ठीक है। पूरी की पूरी मैं तैयारी कराया था और बिल्कुल सेम पेपर वैसा ही आया था जैसे लगा कि मुझे मिल भी गया था पहले से पेपर। तो यहाँ पे सबसे पहले देखो ये 830 ईटी का है, ठीक है, 2023 चित्रकला का पेपर आप इसमें देख सकते हो। जो जो मैं बताया था चित्र बनाकर भी बनाया था, जैसा भी बताया था। यहाँ पे आप देख सकते हो प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन कौन से हैं, ठीक है। हमने आपको बताया कि लाल, नीला और पीला जो पहला वाला ऑप्शन है ये क्या है आपका करेक्ट है, ठीक है गाइस। और इसमें दूसरा कलर जो दे रखा है आपका गर्म रंग कौन सा होता है, तो आप जानते हो दे रखा है इसमें लाल। हमने आपसे ये ऑप्शन भी पूछा था और लगभग आपको पाँच बार से ज़्यादा बार इसको बताया है, ठीक है। तो गर्म रंग कौन सा होता है आपका, लाल रंग का होता है। नेक्स्ट है तीसरा क्वेश्चन, मुख्य रंग कितने होते हैं। हमने बताया था अभी आपको कल ही बताया था कि मुख्य रंग जो होते हैं वो तीन होते हैं। कितने होते हैं, तीन होते हैं, ठीक है। इसके बाद चौथा क्वेश्चन दे रखा है जो कि बिल्कुल सेम आया है, निम्न में से द्वितीयक रंग कौन से होते हैं। हमने बताया कि आपको दो से दो रंगों को मिलाकर ही द्वितीयक रंग बनता है। लाल, पीला, नीला जो है ये प्राथमिक रंग है, इनको बनाया नहीं जा सकता। लेकिन जो नारंगी है, ठीक है, ये नारंगी जो है ये लाल और पीला को मिलाकर बना है, अर्थात तो ऑप्शन नंबर बी जो नारंगी रंग का है वो करेक्ट है, ठीक है। इसके बाद अभी कल के ही आपने वीडियो में देखा है कि तटस्थ रंग युग्म कौन कौन से है, ठीक है। तो तटस्थ रंग युग्म जो है आपका हमने बताया था काला और सफ़ेद जो है ये क्या है, तटस्थ रंग युग्म है, ठीक है। तो इसको तो आपने करेक्ट कर कर ही आया होगा। और एक सबसे आसान क्वेश्चन जो कि मैंने लगभग सभी वीडियो में इसको लिया था, ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं, ठीक है, आठ। हमने आपको टोटल ओस्टवाल्ड चक्र भी बनाकर बताया था और उसमें सभी रंगों को बताया था कि कौन कौन से रंग होते हैं। इसके बाद सातवां क्वेश्चन दे रखा है कि निम्नलिखित में से कौन सा पारदर्शी रंग होता है, जो कि यूपी बोर्ड का पेपर मैंने जो सॉल्व कराया था लीक पेपर, उसमें हमने बताया था कि ये तैल रंग होते हैं। कौन से रंग होते हैं, हमने ये भी बताया था आपको कि अगर किसी पेज पर आप तेल इस तरह से फेंक दो तो वो क्या होता है कि दोनों तरफ दिखाई देने लगता है, अर्थात वो पारदर्शी हो जाता है। तो आपका ऑप्शन नंबर बी सातवें का करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आठवां क्वेश्चन है जो कि हमने बताया था आपको, इसको दो से तीन बार बताया कि सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा होता है, ठीक है। तो आपने भी सही ही मारा होगा, सफ़ेद का विरोधी रंग हमने बताया था कि काला होता है, ठीक है। ये भी आया है क्वेश्चन। और इसके बाद और आप अदर चैनल से पढ़े होंगे तो उनका भी अनुभव बताइएगा कि आया है कि नहीं। देखो ये एक आपको ब्रांडेड चैनल और एक लेटेस्ट भरोसेमंद चैनल है जहां से मेरी पूरी कोशिश रहती है कि मैंने मैथ का पूरा का पूरा पेपर सॉल्व करा था, इससे बाहर एक भी पेपर में क्वेश्चन नहीं आए थे, ठीक है। आप देख सकते हो जाकर हर एक सब्जेक्ट का, ठीक है, हिंदी चाहे कोई भी सब्जेक्ट, लाल में पीला रंग मिलाने से कौन सा रंग बनता है, ठीक है। अभी ऊपर हमने मिलाया तो ये नारंगी रंग बन गया था, तो ऑप्शन नंबर ए आपका नौवें का सही है, ठीक है गाइज। इसके बाद दसवां क्वेश्चन दे रखा है आपका कि निम्न में से कौन सा शीतल रंग है। अभी अभी कल का कल के पेपर जो हमने बताया उसमें बताया कि ये शीतल रंग जो होता है वो हरा वाला रंग को शीतल रंग कहते हैं। गाइस इसके बाद नेक्स्ट ग्यारहवां क्वेश्चन है आपको, द्वितीयक रंग कितने होते हैं, ठीक है। तो आपके द्वितीयक रंग तीन होते हैं, तो ये भी बताया था। और उसके बाद पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है, ठीक है। तो पीले रंग का विरोधी रंग नीला होता है, हमने बताया। तो ओस्टवाल्ड रंग, ओस्टवाल्ड चक्र जो होता है उसके सामने वाला जो रंग होता है उसका विरोधी रंग होता है, ठीक है। तो ये पीले रंग का जो विरोधी रंग होता है वो नीला होता है। और हमने ये बताया था आपको कि कला शब्द निम्न में से किस भाषा का है, ठीक है, संस्कृत भाषा का है, ये भी मैं आपको बताया था, ठीक है। चौदहवां हमने बताया निम्न में से किस पेंसिल से खींची गई लाइनें हल्की होती है, ठीक है। तो हमने आपको ये भी इसका ट्रिक भी बताया था गाइस कि जितने ज़्यादा एच लगाओ, जैसे यहाँ पे अगर इसमें ऑप्शन थ्री एच देता तो ये हमारा राइट हो जाता, ठीक है। एच के आगे जितना दो लग जाए, तीन लग जाए, वही ऑप्शन अधिक होगा, जितना ज़्यादा एच। तो यहाँ पे टू एच है, ठीक है, तो ये वाला ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, चौदहवां करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। जितना भी अगर यहाँ पे थ्री एच लगा होता तो थ्री एच सही होता, ये हमने आपको समझाया भी था अच्छे से। इसके बाद पंद्रह नंबर क्वेश्चन है गाइस आपका कि कमरे की छत हेतु कौन सा आलेखन उपयुक्त होता है, तो ये हमने बताया था आपको केंद्रीय आलेखन, ठीक है। ये चीज़ें हमने बताई थी, UP Board के पेपर में भी था और हमारे पेपर में भी था ऐसा क्वेश्चन, ठीक है। तो ये हो गया। इसके बाद ये तो बचपना वाला आ गया, इस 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 क्वेश्चन की जगह मैंने बचपना यूज किया था, ठीक है, क्योंकि आप बचपन से ही जानते हो कि इंद्रधनुष में कुल कितने रंग होते हैं, सात रंग होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो गया। इसके बाद फर्श के मध्य भाग हेतु कौन सा आलेखन सर्वाधिक उपयुक्त है, तो इसके लिए आप वृत्ताकार मार सकते हो, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है अठारहवां, अठारहवां की कपड़े पर रंगाई हेतु कौन सा रंग सर्वाधिक उपयुक्त होता है, तो ये वाटर कलर सर्वाधिक उपयुक्त होता है, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान देना आपको। उन्नीसवां है कि स्लेटी रंग किन रंगों के मिश्रण से बनता है, तो स्लेटी रंग ये काला और सफ़ेद को मिलाने से स्लेटी बनता है, आप मिलाकर देख लेना, ठीक है। बीसवां है निम्न में से किस पेंसिल की खींची गई लाइनें गहरी होते हैं, हमने बिल्कुल आपको डिटेल्स में बताया था और ये आया है, ठीक है। टू बी, ये वाला टू बी, ठीक है, हमने ये भी आपको ट्रिक बताया था कि टू अगर यहाँ पे थ्री बी होता ना, सॉरी यहाँ से निम्न में कौन सी पेंसिल खींची गई लाइन लाइनें सर्वाधिक गाढ़ी होगी, तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन सही होगा, फोर बी, ठीक है, यहाँ पे फोर बी, जितने भी बी लगेगा ना उतने ज़्यादा भी क्या होगी, गाढ़ा बनेगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अथवा आपको प्राविधिक करना था। प्राविधि में आपका दे रखा है कि किसी त्रिभुज के क्षेत्रफल का सही सूत्र है, तो गाइस इसमें आपका पहला वाला जो है आपने सॉल्व किया होगा तो पहला सही है, ठीक है। तो इसके बाद किसी आयत की दो संलग्न भुजाओं के मध्य का कोण होता है तो वो आपका कितना होता है, इसमें मध्य का कोण जो होता है वो आपका 90 डिग्री होता है, ठीक है। आप जानते हो कि आयत कुछ इस तरह से बनते हैं, ठीक है, ये सॉरी वर्ग हो गया, ये जो सामने की भुजा इसकी थोड़ी लंबी होती है, ठीक है, ये आयत है। तब यहाँ पे जो कोण बनेगा वो 90 डिग्री ही बनेगा, ये मैं आपको बताया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी आयत की दो संलग्न भुजाओं के मध्य जो कोण होता है ठीक, ये तो हमने बताया आपको 90। तीसरा है त्रिज्या आर।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका तीसरा नंबर है गाइस, त्रिज्या आर के वृत्त का व्यास होगा, ठीक है, त्रिज्या आर वाले वृत्त का व्यास होगा। तो इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना था, सिंपली एक क्या बनाना था, वृत्त बनाना था इस तरह से। ये वृत्त बनाने के बाद ये दे रखा यहाँ पे, ये इसका क्या है बीच में केंद्र है, तो ठीक एक केंद्र मान लेते हैं आर, और आर के बाद जो ये पूरी होती है दूरी ना, यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसको हम व्यास कहते हैं, ठीक है। ये जो व्यास होता है, ठीक है, ये, ये भी, ये भी आर होता है, क्योंकि ये जो व्यास होता है ना वो त्रिज्या का क्या होता है, दूना होता है, त्रिज्या का दूना होता है, ठीक है। व्यास जब भी होता है त्रिज्या का दूना होगा। तो इस आर और इस आर को जब भी ये बोला कि इसका आर है तो इसका भी आर होगा, तो दोनों आर को आप जोड़ दोगे तो ये क्या आ जाएगा, टू आर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसमें आपका ए क्या है, करेक्ट है, टू आर इसका ऑप्शन नंबर ए क्या है, करेक्ट है तीसरा का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
एक किलोमीटर में कितने हेक्टोमीटर है, काफ़ी आसान क्वेश्चन है। तो यहाँ पे एक किलोमीटर में कितने हेक्टोमीटर होंगे, आपका दस हेक्टोमीटर होगा, ठीक है। ये हमने आपको बताया था एक किलोमीटर में कितने हेक्टोमीटर होंगे, दस, दस हेक्टोमीटर होंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दे रखा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दे रखा है कि एक डेकामीटर में कितने डेसीमीटर होंगे, सौ डेसीमीटर होंगे आपका। इसके बाद छठा है निम्न में से कौन सा बृहत कोण नहीं है, ठीक है। अब देखो जो बृहत कोण होता है वो क्या होता है, दो समकोणों से बड़ा और चार समकोण से छोटा, यानी एक सौ अस्सी अंश से बड़ा और तीन सौ साठ अंश से छोटा होगा, तो वो कोण कौन सा कोण होगा, बृहत कोण नहीं है, ठीक है। इसमें पूछ रखा नहीं है, तो वो देखो एक सौ अस्सी अंश आपका जो पहला वाला ऑप्शन यही नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि इसका मतलब है बृहत कोण एक सौ अस्सी अंश से बड़ा और तीन सौ साठ अंश से छोटा होना चाहिए। एक सौ अस्सी अंश ऑप्शन नंबर ए ही आपका राइट हो जाएगा। सातवां है कि किसी वृत्त का केंद्र सबसे बड़ी जीवा को बांटती है, दो समान भागों में बांटती है, ठीक है। ये अगर भाग है तो ये केंद्र से ही होकर जाएगी, तो इसको क्या करेगी, दो समान भागों में बांट देती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नौवां नंबर है कि किसी त्रिभुज के बहिष्कोणों का योग होता है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखो जो ये किसी त्रिभुज के बहिष्कोण का जो योग होता है वो चार समकोण के बराबर होता है, ठीक है। चार समकोण का मतलब तीन सौ साठ अंश, चार समकोण का मतलब तीन सौ साठ अंश। तो यहाँ पे चार समकोण वाला ऑप्शन आपको नौवां का बी जो है करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद दसवां है कि सात सेमी त्रिज्या के किसी वृत्त के क्षेत्रफल का वर्ग होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पाई आर स्क्वायर होता है वृत्त के क्षेत्रफल, ठीक है। तो यहाँ पे आर की वैल्यू दे रखा है, कितना दे रखा है, सात, ठीक है। तो सात गुणित सात और यहाँ पे क्या है पाई, तो पाई को हम लिख देंगे, ठीक है, बिल्कुल ईजी है, आप इस तरह से समझो। देखो यहाँ पे जो इसका वृत्त का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, पाई आर का स्क्वायर, ठीक है, पाई आर का स्क्वायर। आर की वैल्यू कितना है, सात सेमी दे रखा है, ठीक है। आर स्क्वायर का मतलब दो बार आर है, सात गुणित सात और गुणित में क्या है पाई है, तो पाई को यहाँ पे लिख देंगे इस तरह से, सात गुणित सात इंटू पाई, ठीक है, सात सत्ते उनचास पाई। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ऑप्शन नंबर आपका सात सेमी त्रिज्या के किसी वृत्त का क्षेत्रफल सात इंटू सात पाई, ठीक है, नहीं ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं ग्यारह नंबर।
ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि यदि किसी वर्ग की भुजा की लंबाई यक्स हो तो विकर्ण होगा, ठीक है, तो इसमें विकर्ण आपका टू एक्स होगा। इसके बाद बारहवां की निम्न निम्न कोणों से कौन सा अधिक कोण है, ठीक है, अधिक कोण का मतलब होता है कि अधिक कोण जो भी होता है ना नब्बे अंश से अधिक और एक सौ साठ अंश से कम होना चाहिए, ठीक है, तो नब्बे अंश से अधिक, यहाँ पे सी वाला ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है, सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे तेरहवां कि बोल रखा कि एक मिली मिलीमीटर एक मीटर का कौन सा भाग होता है। देखो एक मीटर बराबर कितना कितना मिलीमीटर होता है, दस के पावर माइनस तीन, ठीक है, ये माइनस तीन होता है तो इसे एक बटा के हम ग्यारह हज़ार एक हज़ार लिख देंगे, ठीक है, एक हज़ार लिख देते हैं। तो एक क्या है, एक ये एक तरह से क्या है, एक मिलीमीटर एक मीटर का कौन सा भाग है, हजारवां भाग है, ठीक है, हज़ार दस के पावर माइनस तीन होता है, मतलब हजारवां भाग है। चौदहवां की किसी चतुर्भुज के सभी आंतरिक कोणों का योग कितना होता है, ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो होगा सी, चार समकोण, कितना होगा, किसी चतुर्भुज के सभी आंतरिक कोणों का योग चार समकोण होता है, क्योंकि चतुर्भुज का जो कोण होता है ना, हमने कल ही बताया था, इसमें भी नब्बे होगा, ये भी नब्बे होगा, ये भी नब्बे होगा, ये भी, इस तरह से एक नब्बे बनेगा, इस तरह से एक नब्बे बनेगा, इस तरह से एक नब्बे बनेगा, इस तरह से एक नब्बे, तो चार समकोण यहाँ पे दे रखा है। चार समकोण का मतलब कि नौ के नौ अट्ठानवे सत्ताईस, नौ चौके छत्तीस, तीन सौ साठ अंश, ठीक है, तो चार समकोण ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। इसके बाद पंद्रहवां क्वेश्चन दे रखा है आपका कि एक आधार और समान ऊंचाई पर बने त्रिभुज और आयत के क्षेत्र में सही अनुपात होगा तो एक संबंधित दो होगा आपका। सोलहवां निम्न निम्न आकृतियों से कौन सा सम चतुर्भुज नहीं है, ठीक है, सम चतुर्भुज का मतलब होता है जिसकी चारों भुजाएं आपस में क्या हो, बराबर हो, उस उस त्रिभुज को क्या कहेंगे, उस इसको कहेंगे सम चतुर्भुज, ठीक है। तो यहाँ पे इसकी भी भुजाएं बराबर है, ये भी भुजाएं बराबर, केवल इसको थोड़ा सा टेढ़ा कर दिया है, और ये भी बराबर, ठीक है, ये आपस में बराबर, ये ये ये, ठीक है, और इसकी जो चारों भुजाएं वो बराबर नहीं है, ठीक है, ये आयत है, आमने सामने केवल भुजाएं, तो ऑप्शन नंबर आपका निम्न से आकृति सम चतुर्भुज नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद सत्रहवां क्वेश्चन दे रखा है आपका कि निम्न आकृतियों में कौन सी रेखा अ ब का लंब समद्विभाजन है, तो ये होगा अ ब का समलंब द्विभाजन, यानी कि इसे सीधा का सीधा बांट दे तो लंब का मतलब बीचों बीच, ठीक है, तो आपका ये वाला सही हो जाएगा, एक संबंधे एक, ठीक है, एक संबंधे एक आपका राइट हो जाएगा। इसके बाद अठारहवां क्वेश्चन है क्या कि एक हेक्टोमीटर में कितने मीटर होते हैं, ठीक है, ये सॉरी ये अठारहवां क्वेश्चन, ठीक, निम्न में से कौन सा आकार या गति वृत्ताकार नहीं है, ठीक है, तो ये नल से गिरता हुआ पानी नहीं और सब है, गतिमान विद्युत पंखा है, काला नेत्र गोलक है, साइकिल का पहिया है, ठीक है, तो ये वाला ऑप्शन आपका डी वाला करेक्ट होगा, नल से गिरता हुआ पानी नहीं है। फिर उन्नीस नंबर क्या है कि एक हेक्टोमीटर में कितने मीटर होते हैं, ठीक है, तो इसका जो ऑप्शन बी है ये राइट हो जाएगा, सौ मीटर होते हैं, ठीक है, बी वाला ऑप्शन।
यहाँ पे बी वाला जो ऑप्शन दिया है ये क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। बीसवां है कि किसी घड़ी में छोटी सुई पाँच पर हो और बारह पर हो तो इन दोनों सुइयों के बीच बनने वाला कोण होगा, ठीक है। जैसे ये घड़ी आप मान लो एक तो बारह बता रहा है और एक तो पाँच पर बता रहा है, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे क्या मान लेंगे हम बारह और यहाँ पे क्या मान लेंगे पाँच, तो इनके बीच जो एंगल बनेगा वो अधिक कोण से अधिक बनेगा, ठीक है, यानी नब्बे अंश से अधिक बन रहा है। तो हम क्या कहेंगे, अधिक कोण, न्यून कोण, बृहत कोण, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे ये क्या बनेगा, नब्बे अंश से अधिक का कोण बनेगा। ये ऑप्शन नंबर ए आपका जो हो जाएगा अधिक कोण, ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नब्बे अंश से अधिक कोण को अधिक कोण कहते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे राइट होगा बीसवां का। इसके बाद गाइस यहाँ पे आ जाता है आपको ये देख सकते हो कि प्राकृतिक दृश्य चित्रण जो कि दिए गए ड्राइंग शीट पर पच्चीस गुणित बाईस सेमी के आयत में ग्रामीण दृश्य चित्रण कीजिए, जिसमें सिर पर रखी हुई पटरी रखकर घर की ओर जाती हुई ग्राम बाला झोपड़ी और घास चरती गाय तथा आकाश में उड़ते कुछ पक्षी, ठीक है। ये चीज़ें मैंने आपको बताया, आपने अगर देखा होगा जो कल का पेपर था ना उसी में था ये चित्र में, ये सब चीज़ें हमने आपको बताया था, ये चीज़ें आसान है। और यहाँ पे आलेखन था जो कि एक ड्राइंग शीट पर आयत में मेज पोस्ट के लिए एक इकाई का आलेखन है, जिसमें भारतीय फूल पत्तियों कलियों का आकर्षक संयोजन है, ये सब चीज़ें तो हम लोग ने बताया था, ठीक है। इसके बाद प्राविधिक कला है जो आपका, जो लोग प्राविधिक कला कर कर गए होंगे, ये दो असमान जिनकी त्रिज्याएं इतना इतना है, ठीक है, ये चीज़ें हमने आपको बताया था, आपने किया होगा। तो बी वाला है कि अ बराबर सात सेमी रेखा के समद्विबाहु त्रिभुज अ ब की रचना कीजिए जिसकी भुजाएं पाँच सेमी, ये भी बिल्कुल करेक्ट ही आया है। दस सेमी व्यास के अर्धवृत्त में सुंदर ज्यामिति का आलेखन की रचना कीजिए, आप जाकर देखो, ठीक है, जो पेपर हमने बताया बिल्कुल सेम आया है। त्रिभुज अ ब स में सात सेमी, छः सेमी, पाँच सेमी प्रवृत्त की रचना कीजिए। इसके बाद ये चीज़ भी मैंने बताया था आपको, ये आलेखन वाला, ठीक है, ये देख सकते हो पत्तियों, पत्तियों सहित अमरूद कल ही बताया था, प्लेट में रखा हुआ टमाटर, पपीता, पत्तियों सहित बैगन, रेखा सहित, इसमें ध्यान देना है। कप और प्लेट सुराही हमने बनाकर आपको बताया था, लालटेन, खुली किताब, इस पर भी रेखा श्रेष्ठ और आकृति की अनुरूपता का ध्यान देना था। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, अब नेक्स्ट सब्जेक्ट की तैयारी।